दोस्तो नमस्कार मैं हूँ आपका दूर सुधी रुपात ध्याए जवलपर से अमरकंटक जोड़ने वाला यह नेशनल हाइवे जिसमें जो हंगामा बरपा हुआ है यह बास्टाव में सहपोरा बस्ती में पीती 17 जुलाई को हनुमान जी के कठिक अपमान को लेकर हो रहा है यूँ तो टिंडोरी की पुलिस ने आरोपियों को खटना के कुछी दिन बाद गिरफ्त में ले लिया था लेकिन उसके बावजूद भी यह आग धीरे धीरे पूरे इलाग में सुलकती ही रही है पीते दिनों इस्थानी हिंदू संग्ठनों ने पूरे नैशनल हाईवे को जाम कर दिया इस मांग को लेकर कि आखेर आरोपियों के घरों में बुल्डोजर क्यों नहीं चलाया गया अंत्रता है चला प्रसाशन के मुखिया याने कलेक्टर दिन्डोरी मौके पर पहुंचे और आनन फानन में बुल्डोजर की कारवाही भी कर दी गई यह घटना यद्यपी हंगामे के रूप में तो सांथ हो गई लेकिन इसकी आग अभी भी राजनेतिक कलेयारों में सुलग रही है जहां भाजपा के अध्यच्छ सहित अंड़पदा दिकारियों ने एक प्रेश विग्यपती जारी कर एक वीडियो जारी कर स्वयम को इस अंडन भी कर दिया और विरोज भी कर दिया भाजपा ज्यच्छ ने कहा कि हम घटना के प्रतम दिन से ही सकती रहे हैं और हमारे उपर जो घ्रामक प्रचार किया जा रहा है वह गलत है सुनिए उन्हीं की जुबानी पूरा हिंदू समाज आक्रों से थैं और इसमें जो भी दोसी हैं उनके खिलाप कड़ी से कड़ी कारवाई की जाए आज उनका मकान तोड़ा गया है आगे एनसे लगाए जाए और मैं आज आप सब के माचल से कहना चाहूंगा कि यदि उनकी उपर कड़ी कारवाई नहीं क कि गई और जल्दी जेल से चूटिंगे तो प्रसासन को मैं चैताना चाहता हूं कि हम सब मिलकर खेरे कांगोलन करींगे तड़ी कारवाई होना चाहिए इस पर हम सब एक मत और संगटेक हैं मेरा ये कहना है कि जो मेरे उपर आरूप लगे हैं और हमारे पतादिकारिया के उ और सारे लोग और जो उस दिन आंदोरन कर रहे थे वो लोग भी बहाँ पस्थे थे यदि मैं किसी के सामने यदि कहां हूं तो महां वीडियो होने हैं और यदि कोई इस तरह का प्रमान लाता है तो इस गटना इस कथन के लिए मैं जिम्बेदार होंगा दूसरी तरफ हिंदू संगर्थनों ने इस का स्रे लेने के लिए यह कहा कि भाजपा के पदादिकाजियों ने हमारे धरना के बावजूद भी कोई सहयोग नहीं किया और जब पबलिक उमड़ी तो सभी लोग स्रे लेने आ गए बहर हर हंगामा सांथ हुआ है लेकिन नावी समय में यदि भाजपा और हिंडू संग्तन ही आमने सामने होंगे तो कांग्रेस तो मजा ही लेगी आज के लिए बस इतना ही यदि यह वीडियों पसंद आया हो तो सेर कीजिए लाइक कीजिए धन्यवाद जय हिंद